Twelfth, welcome back to my channel. ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के उन स्टूडेंट्स के लिए है जो भी अभी क्लास ट्वेल्थ में आए हैं। स्टूडेंट्स, आज हम लोग अंतरा का चैप्टर नंबर सिक्स लघु कथाएँ जो हमें दे रखी हैं, जिसके लेखक असगर वजाहत है। स्टूडेंट्स, लेखक के ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखी है तो सबसे पहले आप लेखक के परिचय समझेंगे, जिसमें मैंने वाइवा के क्वेश्चन को डिस्कस करा था। आगे बढ़ते हैं, आप याद रखेंगे चार लघु कथाएं हैं, हम एक एक करके समझेंगे। शेर, पहचान, चार हाथ, साझा। ये क्या है स्टूडेंट्स? लघु कथा है, यानी छोटी छोटी कथाएं हैं। तो सबसे पहले पाठ की मूल संवेदना पढ़ते हैं, यानी शॉर्ट थीम की बेसिकली है क्या। इन चार लघु कथाओं में स्टूडेंट्स लेखक ने व्यवस्था और जो शासन तंत्र होते हैं कि किस तरह वो लोगों पर और मजदूरों पर शोषण करते हैं, उनका न्याय करते हैं, उनके साथ बुरा बर्ताव करते हैं, उनसे फ़ायदा उठाते हैं, तो मजदूरों और किसानों की समस्याओं की करारी चोट की है। तो I hope समझ में आया होगा आप लोगों को कि हम आम जनता, मजदूर, किसान के शोषण के बारे में पढ़ेंगे, उनके साथ हो रहे अन्याय के बारे में पढ़ेंगे। तो ये शॉर्ट थीम थी जो आप याद रखेंगे। तो फर्स्ट पहली लघु कथा शुरू करते हैं। शेर व्यवस्था का प्रतीक है स्टूडेंट, यानी शेर असगर वजाहत के प्रतीकात्मक और व्यंग्यात्मक लघु कथा है। स्टूडेंट्स, प्रतीकात्मक का मतलब क्या होता है? यानी संकेत दे रखे होते हैं जिसके अंदर से हमें भाव या किसी भी टॉपिक के बारे में बताया गया होता है। तो आप याद रखेंगे कि ये असगर वजाहत की प्रतीकात्मकता और व्यंग्यात्मकता लघु कथा है, यानी संकेतों के माध्यम से हमें बताया जाएगा। आप याद रखेंगे संकेतों के माध्यम से, यानी शेर व्यवस्था का प्रतीक है। आप याद रखेंगे कि शेर को व्यवस्था का प्रतीक, यानी इसको व्यवस्था की ओर संकेत किया गया है। किसको स्टूडेंट? शेर को। और शेर क्या है यहाँ पर? शासन है। तो जो तभी तक खामोश रहती है, यानी शासन सत्ता जो है वो जब तक खामोश रहती है जब तक सारी जनता उसके खिलाफ नहीं बोलती। आप याद रखेंगे कि शेर को क्या बताया गया है? शासन बताया गया है जिसका राज चलता है, और वो कब तक खामोश रहती है? जब तक जनता जो है उसके खिलाफ नहीं बोलती है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि शेर को यहाँ पर शासन के संकेत से बताया गया है। जैसे ही व्यवस्था के खिलाफ उंगली उठाती है, यानी जो आम जनता है अगर वो उसकी व्यवस्था, उसके शासन के खिलाफ उंगली उठाती है तो सत्ता उसे कुचलने का प्रयास करती है। यानी स्टूडेंट जो शासन तंत्र है वो उसकी आवाज़ को दबाने का प्रयास करता है। कौन स्टूडेंट? शासन, यानी सत्ता। सत्ता में बैठे लोग जनता को विभिन्न प्रलोभन यानी लाभ के लिए देकर उसे अपनी ओर मिलाने का प्रयास करते हैं। जैसे आपने सुना भी होगा कि जब भी वोट्स वगैरह आते हैं तो फिर शासन वर्ग, सत्ताधारी वर्ग कहते हैं कि हम ये करेंगे आप हमें वोट दें, हम ये करेंगे आप हमें वोट दें। तो ऐसा ही क्या है स्टूडेंट्स कि जब लोग बैठे लोग जनता को प्रलोभन, यानी उनको कहते हैं कि तुम्हें बहुत फ़ायदा होगा, आप अगर हमें पूछते हैं, हमें वोट देंगे तो बहुत फ़ायदा होगा। तो उसे बेसिकली अपनी ओर क्या करते हैं, आकर्षित करने की कोशिश करते हैं। और जबकि सच्चाई क्या होती है, वो केवल उनका उल्लू सीधा कर रहे होते हैं, यानी उल्लू सीधा करना स्टूडेंट्स यानी बेवकूफ़ बना रहे होते हैं। तो आप याद रखेंगे कि असगर वजाहत की लघु कथाओं में स्टूडेंट्स मुहावरों का भी इस्तेमाल किया जाता है, जैसे लिखा गया है उल्लू सीधा करना। तो आप भाषा शैली में लिखेंगे कि मुहावरेदार वाक्यों का प्रयोग होता है। अब उल्लू सीधा करने का मतलब क्या है, बेवकूफ़ बनाना। आगे पढ़ते हैं, शेर द्वारा दिए गए प्रलोभन से, यानी जो शेर है उसके मुंह में जाने के लिए कहता है कहता है अगर तुम मेरे मुंह में जाओगे तो तुम्हें वहाँ घास का हरा भरा मैदान मिलेगा। गधे से कहता है, लोमड़ी से, उल्लू से और कुत्तों के समूह से कहता है, तो वो जो है बिना कुछ सोचे समझे जो है वो उसके मुंह में जा रहे थे। यानी उनको पूरा यकीन हो गया कि हम शेर के मुंह में जाएंगे तो हमें हरी भरी घास मिलेगी, इससे हमारा फ़ायदा होगा। बेसिकली क्या हुआ कि शेर जो है सिर्फ अपना उल्लू सीधा कर रहा था, और जबकि शेर एक कैसा जीव है स्टूडेंट्स, एक मांसाहारी जीव है। I hope आपको ये समरी समझ में आई होगी, और इसे देखने के बाद स्टूडेंट्स ऐसा कोई सा क्वेश्चन नहीं होगा जिसे आप लोग सॉल्व ना कर पाएँ। आगे स्टडी करते हैं, एक और पॉइंट लिया है मैंने, इससे चैप्टर और क्लियर होगा। तो बोला गया है कि प्रमाण से अधिक महत्वपूर्ण क्या है, विश्वास है। यानी सर्टिफिकेट इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितने इम्पोर्टेंट क्या है, विश्वास से यकीन है कि जिस तरह जो बाकी के जानवर है वो भी शेर के मुंह में जाते जा रहे हैं सिर्फ विश्वास के आधार पर कि हाँ वहाँ हमें हरा भरा घास का मैदान मिलेगा, हमें रोज़गार का दफ्तर मिलेगा। तो इसे अब स्टडी करते हैं कि भोली भाली जनता प्रमाण को अधिक महत्व ना देते हुए विश्वास के आधार पर, आप याद रखेंगे कि जनता बहुत भोली है, वो सर्टिफिकेट की तरफ ज़्यादा क्या उसको इम्पोर्टेंस नहीं देती है, और वो विश्वास के आधार पर शासक वर्ग जो उसका जो उसका सत्ताधारी वर्ग है तो सत्तावार वो सत्ता वर्ग की बात मानती है कि हाँ हम शेर के मुंह में जाएंगे तो हमें हरा भरा घास मिलेगा, रोज़गार का दफ्तर मिलेगा। तो इसके लिए वो किसी भी प्रमाण पत्र पर यकीन नहीं कर रहे हैं, उन्हें विश्वास है कि हाँ मिलेगा। और जबकि हमें सबको पता है कि शेर क्या है, एक मांसाहारी जीव है। तो ये जानते हुए भी कि शेर शेर एक मांसाहारी जीव है स्टूडेंट्स, यानी वो मांस खाने वाला है जो सभी को खाता है, सभी जानवरों को ये विश्वास दिलाया जाता है। स्टूडेंट्स पहले सभी जानवरों को विश्वास दिलाया जाता है कि अब जो शेर है वो अहिंसा है, यानी वो हिंसा से बिल्कुल दूर है, लड़ाई झगड़े से बिल्कुल दूर है, से अस्तित्व का समर्थक हो गया है, यानी वो लोगों के अस्तित्व के बारे में सोचता है, समझता है और वे जानवरों का शिकार नहीं करेगा।
बेसिकली सबसे पहले अपना उल्लू सीधा करने के लिए, अपना फ़ायदा करने के लिए लोगों को विश्वास दिलाया जाता है कि उनमें सिर्फ उन्हीं का ही फ़ायदा होगा। अतः जानवर उनकी बात मान करके शेर के मुंह में स्वयं प्रवेश कर लेते हैं, यानी वो विश्वास कर लेते हैं। और लेखक, किंतु जो लेखक जैसे कुछ लोग हैं स्टूडेंट्स, वो प्रमाण को ही क्या समझते हैं, अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं, जिन्हें जिन्हें सत्ता कुचलने का प्रयास करती है। तो जो लेखक जैसे लोग हैं वो सिर्फ प्रमाण पर ही अधिक क्या करते हैं, उसे इम्पोर्टेंस देते हैं, उससे ज़्यादा मानते हैं, जिन्हें फिर बाद में क्या करती है, शासन जो है उन्हें दबाने का प्रयास करती है। तो I hope students आपको समझ में आया होगा। यहाँ शासन के संकेत दिए गए हैं। स्टूडेंट्स यहाँ से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर शुरू होते हैं। शेर लघु कथा के स्टार्ट करते हैं। आप इन सभी क्वेश्चन आंसर को नोट डाउन करेंगे, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट है। लोमड़ी स्वेच्छा से शेर के मुंह में क्यों चली जा रही थी? तो आपको बताना है कि जो लोमड़ी है वो स्वतंत्र होकर के, पूरी तरह फ्री होकर के शेर के मुंह में क्यों चली जा रही थी। वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि उसको लालच दिया गया था कि लोमड़ी क्या थी, बेरोजगार थी। जैसे अब लोमड़ी को यहाँ पर जनता का प्रतीक माना गया है, जैसे जनता बेरोजगार होती है और वो विश्वास कर कर के कार्यालयों में चली जाते हैं। तो उसे पता चला कि शेर के मुंह में क्या है स्टूडेंट्स, रोजगार का कार्यालय है, यानी उसे वहाँ काम मिलेगा और जहाँ उसे प्रार्थना पत्र देकर नौकरी भी मिल सकती है। अब ये बात स्वयं शेर ने उसे खुद बताया कि अगर तुम आ, मेरे मुंह में जाते हो तो तुम्हें हरा भरा घास का मैदान मिलेगा, यानी रोजगार का दफ्तर मिलेगा, जो कि आम जनता की ओर संकेत किया गया है। अतः वे नौकरी की अर्जी जमा कराने के लिए स्वेच्छा से शेर के मुंह में चली जा रही थी, यानी उसको लालच दिया गया, पहले उसको विश्वास दिलाया गया, इसलिए वो शेर के मुंह में जा रही थी। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स। बोला गया है शेर लघु कथा में लेखक ने शेर को किस बात का प्रतीक बताया है। Very very important and very easy भी। स्टार्ट करते हैं कि कहानी में लेखक ने शेर को सत्ता का प्रतीक बताया है स्टूडेंट्स, यानी शासन का, कि वो किस तरह लोगों को पहले विश्वास दिलाते हैं और वास्तव में क्या होता है, वो सिर्फ अपना उल्लू सीधा कर रहे होते हैं लोगों को बेवकूफ़ बना करके। ये सत्ता आम जनता को धोखा देकर तथा विभिन्न प्रकार के लालच देकर अपनी उंगलियों में नचाने का प्रयास करती है। जो सत्ताधारी वर्ग होते हैं स्टूडेंट्स, वो लोगों को लालच देते हैं, अपनी तरफ आकर्षित करते हैं कि ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, आप लोगों को लालच दिया जाता है। तो लेखक के <clears throat> मना करने पर भी कुत्ता शेर के मुँह में घुस जाता है। तो लेखक के मना करते हुए भी जो कुत्ता होता है वो उसके मुँह में घुस जाता है, क्योंकि क्या होता है, उन सभी जानवरों को लालच दे दिया गया होता है। तो उसी प्रकार आम जनता भी सत्ताधारियों के प्रलोभन में आकर, यानी स्टूडेंट्स आम जनता क्या करती है, शासन दर की सत्ता वर्ग की बातों में आकर के स्वयं उनके हाथों की कठपुतली बन जाती है, जिससे क्या होता है, आम जनता का शोषण होता है और सत्ताधारी वर्ग जो है अपना उल्लू सीधा करते हैं अपने फ़ायदे के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं स्टूडेंट, शेर के मुंह और रोजगार के दफ्तर के बीच क्या अंतर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो शेर के मुंह और रोजगार के दफ्तर जो होता है, ऑफिस होता है, उसके बीच अंतर बताना है। तो आप लोग लिखेंगे कि शेर के मुंह में गए जानवर कभी भी लौट करके नहीं आते हैं, क्योंकि हमें पता है शेर एक कैसा जीव है, मांसाहारी जीव है। उसने पहले जानवरों को विश्वास दिलाया कि तुम्हें वहाँ तो हरा भरा घास का मैदान मिलेगा, जबकि क्या हुआ, वहाँ जानवर जाने के बाद दोबारा नहीं लौटे, क्योंकि वो तो मांस खाता है। वे दफ्तर में समा कर मर जाते हैं, यानी शेर उन्हें खा लेता है या उनका अस्तित्व ही नष्ट हो जाता है। जो एक इंसान की पर्सनैलिटी होती है उसका अस्तित्व जो होता है स्टूडेंट्स वो नष्ट हो जाता है। रोज़गार के दफ्तर में ऐसी स्थिति नहीं होती है। और जबकि जो एक रोज़गार का दफ्तर होता है, ऑफिस होता है, उसके अंदर क्या होता है, कोई जा कर के मरता नहीं है या उसका अस्तित्व नष्ट नहीं होता है, जैसे शेर के मुंह में जंगली जानवरों के जाने पर हुआ है। यहाँ पर लोग नौकरी के पाने की आशा में जाते हैं कि उन्हें अच्छा रोज़गार मिलेगा, उन्हें नौकरी मिलेगी, तो वे यहाँ के चक्कर लगाते हुए थक जाते हैं, लेकिन उन्हें नौकरी कभी नहीं मिलती। वेरी इजी स्टूडेंट्स, आप याद रखेंगे क्या बोला गया है कि लोग जो है वो नौकरी पाने की आशा में ऑफिस के चक्कर काटते रहते हैं कि अब हमें नौकरी मिले, अब हमें नौकरी मिले, लेकिन वास्तव में क्या होता है, उन्हें नौकरी मिलती ही नहीं है। उन्हें बार बार छला जाता है, यानी उन्हें बार बार बेवकूफ़ बनाया जाता है। कम मजदूरी पर उन्हें काम करना पड़ता है। कुछ लोग बेबस होते हैं जो कम मजदूरी दर पर भी काम करने को तैयार हो जाते हैं, बस उनका अस्तित्व समाप्त नहीं होता है। जैसे स्टूडेंट शेर के मुंह में जंगली जानवरों का अस्तित्व समाप्त हो जाता है, तो ऐसा किसी भी कार्यालय में नहीं होता कि अस्तित्व समाप्त हो जाए या लोग मर जाए, ऐसा भी नहीं होता। शेर के मुंह के समान रोजगार का दफ्तर लोगों को निगलता नहीं है। तो वेरी गुड पॉइंट क्या बोला गया है, इसी तरह शेर के मुंह के समान जो है, जो शेर का मुंह है उसी की तरह जो रोज़गार का दफ्तर है वो लोगों को निगलता नहीं है, यानी वो लोगों को खाता नहीं है। और इसके विपरीत क्या होता है, एक कार्यालय का दफ्तर जो है वो उनकी आशा को, जो उनकी उम्मीदें होती हैं, उनको समाप्त कर देता है। जिस तरह शेर के मुंह पे जा, मुंह में जाने पर क्या होता है, जंगली जानवर नष्ट हो जाते हैं, ठीक उसी तरह किसी दफ्तर के जाने पर, दफ्तर में जाने पर लोगों की उम्मीद समाप्त हो जाती है। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं लास्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, प्रमाण से अधिक महत्वपूर्ण है विश्वास। कहानी के आधार पर टिप्पणी कीजिए। तो बताना है कि क्या प्रमाण से अधिक महत्वपूर्ण है विश्वास। पढ़ते हैं कि यदि लोगों को किसी बात पर क्या है स्टूडेंट्स विश्वास है, तो वो प्रमाण को नहीं देखते हैं। अगर उन्हें यकीन होता है, जिस तरह पहले शेर ने उन्हें विश्वास दिलाया कि मेरे मुंह में हरा भरा घास है, तो सबसे पहले क्या करा है, विश्वास दिलाया है, ना कि उन्हें किसी प्रमाण की ज़रूरत पड़ी है। तो बस विश्वास के सहारे ही खाई में गिरने को तैयार हो जाते हैं। तो जो भोली भाली जनता होती है या जो वो जंगली जानवरों को प्रतीक लिया गया है जनता के जैसे कि ये जनता भी इसी तरह ठीक स्टूडेंट्स विश्वास के सहारे ही खाई में गिरने को खुद तैयार हो जाते हैं, यानी अपना शोषण कर लेते हैं। अतः वे प्रमाण को भी अनदेखा कर देते हैं, वो सर्टिफिकेट को भी अनदेखा कर देते हैं। जब उन्हें यकीन दिलाया जाता है, पूरी तरह विश्वास दिलाया जाता है, ये बहुत ही ख़राब स्थिति होती है। आप याद रखेंगे, नेताओं द्वारा चुनाव जीतने से पहले आम जनता को विभिन्न प्रकार के प्रलोभन दिए जाते हैं। यानी स्टूडेंट जो आम जनता है उन्हें चुनाव से पहले आपने देखा भी होगा कि कई नेताओं द्वारा ये कहा जाता है कि आप ये करेंगे तो ये आपके फ़ायदे के लिए होगा, आप हमें वोट देंगे तो आपके साथ ये अच्छा होगा। तो ऐसा करने से क्या होता है स्टूडेंट्स कि झांसे में आकर के जो जनता है वो अपना वोट नेताओं को दे देती है और उन्हें विजय बना देती है, यानी उन्हें पहले विश्वास दिलाया जाता है। जिस तरह शेर के मुंह में जाने से पहले जंगली जानवरों को विश्वास दिलाया गया और इस प्रकार वे विश्वास में अपने शोषण करवाती है। जो आम जनता है वो विश्वास में आ जाते हैं और एक गलत उम्मीदवार को वो लोग चुन लेते हैं। तो बोला गया है उम्मीदवार भी अंत तक उन्हें विश्वास के धोखे में रखता है। जो उम्मीदवार होता है स्टूडेंट्स वो उन्हें एंड तक धोखे में रखता है विश्वास के आधार पर और उनका जम करके शोषण करता है। जिस तरह शेर के मुंह में जाने से पहले जानवरों को विश्वास दिलाया गया और बाद में क्या हुआ, उनका शोषण हुआ, यानी वो मर गए, उनका अस्तित्व भी समाप्त हो गया, तो उन्हें सबसे पहले विश्वास दिलाया गया। स्टूडेंट ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो सभी यहाँ लिखे हुए हैं।
I hope आप लोगों को समझ में आई होगी लघु कथा शेर। The next video में हम लघु कथा पहचान को स्टडी करेंगे, इसकी पाठ की मूल संवेदना को, देन शॉर्ट थीम को and then very very important question answers को। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पहचान को डिस्कस करेंगे। Students, thanks for watching.